फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे YouTube channel easy clear exam में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम भूकंप यानी earthquake के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हल करेंगे, जो कि आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहला प्रश्न है, भूकंप किसे कहते हैं? आपने कई बार न्यूज़ चैनल्स में देखा होगा कि विभिन्न जगहों में कई बार भूकंप आते रहते हैं और हाल ही में मोरक्को में बहुत ही भीषण भूकंप आया हुआ है। तो यह जानना जरूरी है कि आखिर भूकंप किसे कहा जाता है। तो पृथ्वी के आंतरिक एवं बाहरी दबाव बलों के कारण ऊर्जा का जो निष्कासन होता है, जिसके कारण तरंगें उत्पन्न होती हैं जो सभी दिशाओं में फैलकर पृथ्वी पर कंपन उत्पन्न करती हैं और इसे ही भूकंप कहा जाता है। साधारण भाषा में जानें तो पृथ्वी के कंपन को ही भूकंप कहते हैं। विज्ञान की किस शाखा में भूकंप का अध्ययन किया जाता है? तो सिस्मोलॉजी के अंतर्गत भूकंप यानी earthquake का अध्ययन किया जाता है। भूकंपीय तरंगों का मापन ग्राफ क्या कहलाता है? तो जो भूकंपीय तरंगें निकलती हैं जिनके कारण पृथ्वी का कंपन होता है, इनको सिस्मोग्राफ में इनका मापन किया जाता है। अगला प्रश्न है, भूकंप का अवकेंद्र यानी फोकस किसे कहा जाता है? तो वह स्थान जहां से ऊर्जा निकलती है और ऊर्जा यह तरंगों के रूप में निकलती है और यह पृथ्वी का कंपन कराती है और इसी स्थान को भूकंप का केंद्र कहा जाता है यानी फोकस कहा जाता है। इसे कई बार अवकेंद्र यानी हाइपोसेंटर भी कहा जाता है। भूकंप का अधिकेंद्र किसे कहते हैं यानी एपिसेंटर? तो भूतल पर वह बिंदु जो उद्गम केंद्र के समीपतम होता है उसको अधिकेंद्र यानी एपिसेंटर कहते हैं। फोकस से तरंगें निकलती हैं और पृथ्वी के धरातल पर जहां पर सर्वप्रथम तरंग पहुंचती है उसको भूकंप का एपिसेंटर यानी कि अधिकेंद्र कहा जाता है। और जो भूकंप के दौरान फोकस से कंपन होता है वह तरंगों के रूप में पृथ्वी के धरातल पर पहुंचता है। तो एपिसेंटर आप याद रखिए, कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है, और फोकस को भी याद रखिए। भूकंपीय तरंगें कितने प्रकार की होती हैं? तो जो पृथ्वी का कंपन होता है, हमने पिछले प्लस में पढ़ा था कि यह भूकंपीय तरंगों के कारण होता है। और जो भूकंपीय यानी earthquake तरंगें होती हैं वह तीन प्रकार की होती हैं, प्राइमरी वेव्स, सेकेंडरी वेव्स और एल वेव्स। इनमें से दो प्रकार की तरंगें हैं, पी और एस वेव को भूगर्भिक तरंगें कहते हैं और एल वेव को हम धरातली तरंग कहते हैं। पी वेव के बारे में कुछ संक्षेप में वर्णन देखते हैं, जैसे कि पी जो तरंगें होती हैं वह तीव्र गति से चलने वाली तरंगें हैं। पी तरंगें धरातल पर सबसे पहले पहुंचती हैं, इसीलिए इनको हम प्राथमिक तरंगें कहते हैं। पी तरंगें ध्वनि तरंगों की तरह होती हैं, ये ठोस, द्रव और गैस तीनों पर गति कर सकती हैं। ये अनुदैर्ध्य तरंगें हैं जिनमें कणों का कंपन तरंग की दिशा में होता है। तो प्राइमरी वेव्स के बारे में आप महत्वपूर्ण तथ्यों को नोट कर लीजिए।
अगली भूकंपीय तरंग है एस वेव्स यानी सेकेंडरी वेव्स जिनको कहते हैं। इनके बारे में संक्षेप में जानेंगे। जैसे कि पहला तथ्य है, एस वेव्स की जो गति होती है वह पी वेव से कम होती है। एस वेव्स की गति चार से सात किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। घनत्व बढ़ने के साथ साथ इनकी गति बढ़ती जाती है और जो एस वेव्स होती हैं वह केवल ठोस माध्यम में ही गति कर सकती हैं। ये अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं जिनमें कणों का कंपन तरंग की दिशा के लंबवत होता है। इसके पहले हमने प्राइमरी वेव्स के बारे में पढ़ा था जो कि ठोस, द्रव, गैस और तीनों माध्यम में ही चल सकती हैं। तीसरी तरंगें हैं एल वेव्स, इनके बारे में संक्षेप में जानेंगे। पहले तो इन्हें लव वेव्स भी कहते हैं। ये धरातलीय तरंगें होती हैं यानी कि ये पृथ्वी की सतह पर चलती हैं। एल वेव्स अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं, इन तरंगों की गति सबसे कम होती है, लेकिन एल वेव्स तरंगें जो होती हैं धरातल पर सर्वाधिक जो विनाश होता है इन्हीं तरंगों के द्वारा होता है। अगला प्रश्न है, भूकंप का छाया क्षेत्र यानी शैडो जोन किसे कहते हैं? तो भूकंप लेखी यंत्र में कुछ ऐसे क्षेत्र भी होते हैं जहां एक भी भूकंप तरंगी अभिलेखित नहीं होती है। ऐसे क्षेत्र को ही भूकंपी यानी earthquake शैडो जोन कहा जाता है। एक भूकंप का जो छाया क्षेत्र होता है वह दूसरे भूकंप के शैडो जोन से भिन्न होता है। छाया क्षेत्र पृथ्वी के आंतरिक भाग के अध्ययन में बहुत सहायक होता है। एस वेव्स का जो छाया क्षेत्र होता है वह पी वेव्स के छाया क्षेत्र से विस्तृत होता है। पी वेव्स का छाया क्षेत्र अधिकेंद्र के दोनों ओर 103 डिग्री से 142 डिग्री की कोणीय दूरी के बीच में होता है। पी तरंग का जो छाया क्षेत्र होता है इनके बाहरी कोर में अपवर्तन से होता है। तो पी वेव्स जिनको प्राथमिक वेव्स यानी प्राथमिक तरंगे कहते हैं, ये पृथ्वी पर सबसे पहले पहुंचती हैं और यह फोकस से सबसे नज़दीक में होती हैं। एस वेव्स का जो छाया क्षेत्र होता है वह 103 डिग्री से परे और पी वेव्स से विस्तृत होता है। आप दोनों ही चित्रों में एस वेव्स और पी वेव्स के द्वारा बनाए गए शैडो जोन को स्पष्ट देख सकते हैं कि एस वेव्स का जो छाया क्षेत्र है वह पी वेव्स के छाया क्षेत्र से बहुत ही विस्तृत है। पी वेव्स का छाया क्षेत्र 103 डिग्री से 145 डिग्री की कोणीय दूरी के बीच में होता है और एस वेव्स का छाया क्षेत्र 103 डिग्री के बाद बहुत ही विस्तृत होता है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर भूकंप आने के क्या-क्या प्राकृतिक कारण होते हैं? तो पहला कारण है विवर्तनिक गतिविधियां यानी प्लेट टेक्टोनिक। पृथ्वी जो है वह प्लेटों से मिलकर के बनी हुई है। प्लेटों की गति के कारण ही भूकंप आते हैं। अधिकतर भूकंप प्लेट के किनारे वाले क्षेत्रों में आते हैं। अपसारी प्लेट के किनारों में भूकंप निम्न तीव्रता वाले आते हैं और अभिसारी प्लेट के किनारों पर जो भूकंप होते हैं वह उच्च तीव्रता वाले होते हैं। ज्वालामुखी भूकंप यानी वोल्केनो के कारण जो earthquake आते हैं उनको हम ज्वालामुखी भूकंप कहते हैं। ज्वालामुखी उद्गार के समय में निकलने वाली ऊर्जा के कारण पृथ्वी के कंपन को ही ज्वालामुखी भूकंप कहा जाता है। भ्रंश या फॉल्ट निर्माण के द्वारा किसी भूभाग में दो विपरीत दिशाओं में बल लगने पर भ्रंश का निर्माण होता है तथा भ्रंश निर्माण के समय जो ऊर्जा निकलती है उसके द्वारा भी भूकंप का निर्माण होता है और पृथ्वी पर कंपन होता है। भ्रंश निर्माण के समय जो टूट फूट के दौरान ऊर्जा निकलती है पृथ्वी की, वह भूकंप के रूप में पृथ्वी के धरातल पर पहुंचती है। समस्थानिक समायोजन के द्वारा भूकंप जो आता है वह पृथ्वी का समस्थानिक संतुलन बिगड़ने पर पृथ्वी की रचनात्मक गतिविधियों द्वारा इसे पुनः बनाने का प्रयास किया जाता है, जिस कारण से भूकंप आते हैं। अधिकतर इस प्रकार के जो भूकंप हैं वह तटीय क्षेत्रों में और पर्वतीय क्षेत्रों में ही आते हैं। प्रत्यास्थ पुनः संचलन का सिद्धांत, यह सिद्धांत प्रोफेसर रीड ने दिया था। इस सिद्धांत के अनुसार जो चट्टानें हैं वह रबड़ की भांति खींचती हैं। किसी चट्टान के विपरीत दिशा में बल लगने पर एक सीमा तक चट्टान रबड़ की भांति खींचती है और उसके बाद टूटकर अलग हो जाती है। यह टूटी हुई चट्टान जब पुनः अपना आकार ग्रहण करती है तो झटके के साथ में आकार में जो परिवर्तन होता है उसी के कारण भूकंप आते हैं। यानी कि जो हमारे चट्टानी जगहों पर जो भूकंप आते हैं वह इसी कारण से आते हैं। भूकंपीय तरंगों या तथा भूकंप के द्वारा हानि को कैसे मापते हैं, तो भूकंपीय तरंगों के मापन का जो यंत्र है वह है richter scale. यह भूकंप के परिमाण को दर्शाते हैं। इसमें भूकंप के दौरान मुक्त होने वाली ऊर्जा को मापा जाता है। यह एक मात्रात्मक स्केल है। इसमें जीरो से नौ तक इकाइयाँ होती हैं। richter scale में जो यह एक लघुगुणक इकाई है जिसमें इकाई बढ़ने पर भूकंप की तीव्रता बढ़ती जाती है। दूसरी है मर्कैली स्केल। मर्कैली स्केल में भूकंप के द्वारा होने वाली प्रत्यक्ष हानि को मापा जाता है और इसमें जो इकाइयां हैं वह एक से बारह तक इसमें अंकित होती हैं और यह एक गुणात्मक स्केल है, यानी कि इकाई बढ़ने के साथ साथ इसमें भूकंप के जो विनाश है वह उसकी जो प्रत्यक्ष हानि होती है वह बढ़ती जाती है और जो विनाश होता है भूकंप के दौरान वह अधिकतर धरातली तरंगों के द्वारा ही होता है। भारत के उत्तरी हिमालय क्षेत्र में भूकंप अधिक आते हैं क्योंकि यह अभिसारी प्लेट के किनारों पर स्थित है। उत्तरी हिमालय क्षेत्र में इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट की ओर एक सेंटीमीटर प्रतिवर्ष बढ़ रही है, यानी कि हमारा भारत देश है वह ऑस्ट्रेलियन इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट में स्थित है और जो भारत के उत्तर में है वह यूरेशियन प्लेट है और यह जो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है वह यूरेशियन प्लेट की तरफ एक सेंटीमीटर प्रतिवर्ष की दर से बढ़ रही है। और जो भारत का जो दक्षिण भारत है वहाँ पर यह गोंडवाना लैंड का प्राचीन भूभाग है, इस वजह से यहाँ पर भूकंप बहुत ही कम आते हैं। Earthquake भूकंप मापक यंत्र, इस स्केल में एक से लेकर के बारह तक इकाइयाँ होती हैं। इस स्केल से भूकंप आघात को मापा जाता है। इस स्केल का निर्माण उन्नीस सौ चौंसठ में किया गया था, इसलिए इसे एम एस के सिक्सटी फोर भी कहा जाता है। सबसे महत्वपूर्ण topic Pacific ring of fire किसे कहा जाता है? यह बहुत ही बड़ा भूकंपी जोन है और यह प्रशांत महासागर में स्थित है। आप इसमें इसको चित्र के माध्यम से, मैप के माध्यम से बहुत ही अच्छी तरह से अध्ययन करके जाइए। यह पेटी प्रशांत महासागर के किनारों पर ही पाई जाती है। विश्व के लगभग दो तिहाई भूकंप क्षेत्र इसी के अंतर्गत आते हैं। आप एग्जाम, आप इमेज में स्पष्ट तौर पर देख सकते हैं कि जो भूकंप का जो ring of fire जोन है वह दक्षिण चीन सागर में बहुत ही विस्तृत रूप में फैला हुआ है। यह क्षेत्र ज्वालामुखी उद्गार और समस्थानिक संयोजन पर स्थित है, इसलिए भूकंप सर्वाधिक आते हैं। यह क्षेत्र विभिन्न प्लेटों के किनारों पर स्थित है, इसलिए भी यहाँ पर भूकंप की जो तीव्रता है वह बहुत ज़्यादा होती है। इस वजह से यहाँ पर विनाश बहुत ही ज़्यादा होता है। हमने पिछले प्रश्न में पढ़ा था कि जो भूकंप का विनाश है वह एल वेव्स यानी कि धरातली तरंगों के द्वारा होता है, जो बहुत ही धीमी गति से चलती हैं और पृथ्वी पर विनाश का कारण है। सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक ring of fire जो भी जो कि pacific ocean में स्थित है, इसको आप बार-बार पढ़िए और इसको इमेज यानी मैप की सहायता से आप देखते रहिए। धन्यवाद।